नमस्कार दोस्तों, मैं भारती आपका स्वागत करती हूं आपके अपने YouTube channel R S L Eduline channel में। क्वेश्चन वन, बिना दुर्ग के एकमात्र सिंधु नगर कौन सा था? A Kalibangan, B Harappa, C Mohenjodaro, D Chanhudaro. इसका राइट आंसर है D Chanhudaro. Question second, Harappa स्थलों की खुदाई में इनमें से क्या नहीं मिला है? ए नालियाँ और कुएं, बी दुर्ग, सी धान्यागार, डी शिखर सहित मंदिर। इसका राइट आंसर है डी शिखर सहित मंदिर। क्वेश्चन थ्री, इनमें से कौन सी साहित्यिक रचना शास्त्रीय संस्कृत साहित्य से संबंधित है? A Dhammapada, B Veda, C Meghdoot, D Digha Nikaya. इसका राइट आंसर है सी मेघदूत। क्वेश्चन फोर, बौद्ध धर्म में बुल का संबंध बुद्ध के जीवन की किस घटना के साथ है? ए जन्म, बी महाभिनिष्क्रमण, सी प्रबोध, डी महापरिनिर्वाण। इसका राइट आंसर है ए जन्म। क्वेश्चन फाइव, इन वंशों में से कौन सा वंश गांधार कला से संबंधित था? A Chalukya, B Gupta, C Kushan, D Maurya. इसका राइट आंसर है C Kushan. Question six, Gautam Buddha ने अपना प्रथम धर्म उपदेश कहाँ दिया? A Gaya, B Rajgriha, C Sarnath, D Sanchi. इसका राइट आंसर है सी सारनाथ। क्वेश्चन सेवन, इन शासकों में से किसने दक्षिण भारत पर हर्षवर्धन के अभियान पर रोक लगाई? A Pulakeshin one, B Pulakeshin two, C Vikramaditya one, D Vikramaditya two. इसका राइट आंसर है B Pulakeshin two. Question eight, इनमें से कौन भारत में सबसे पहले आया? A Alberuni, B Fahien, C Macaulay, D Megasthenes. इसका राइट आंसर है डी मेगस्थनीज। क्वेश्चन नाइन, सम्राट पुलकेशिन द्वितीय किस राज्य वंश का था? A Chola, B Chera, C Chalukya, D Chedi. इसका राइट आंसर है सी चालुक्य। क्वेश्चन टेन, बुद्ध का अर्थ क्या है? ए ज्ञान प्राप्त, बी धर्म प्रचारक, सी प्रतिभाशाली, डी शक्तिशाली। इसका राइट आंसर क्या है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। इसका राइट आंसर है ए ज्ञान प्राप्त। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं एंड शेयर करें। Thank you.